Unacademy. Let's crack it.
सबसे पहले शुरू करते हैं यार MCB, MCCB और RCCB का डिस्कशन, लेकिन शुरुआत करेंगे MCB से। तो MCB क्या होता है, फुल फॉर्म ज्यादातर बच्चे जानते होंगे, miniature circuit breaker. मिनिएचर क्यों? क्योंकि छोटा सा circuit breaker है, बच्चा सा, छोटा सा, बाबू सा। और बड़े-बड़े circuit breaker होते हैं पावर सिस्टम में जो होते हैं, लेकिन ये अक्सर आपने घर के अंदर देखा होगा, आपके बॉक्स पे ढक्कन लगा रहता है, उसके अंदर बहुत सारी ढेर सारी एमसीबीज होती हैं, है ना। किसी से लाइट बंद हो जाती है, किसी से पंखा ऑफ हो जाता है, तो किसी से हाई पावर वाले सॉकेट डिसेबल हो जाते हैं, एसीज बंद हो जाते हैं। इस तरह की अलग-अलग एमसीबीज होती हैं। और आपने ये भी देखा होगा जो हाई पावर वाली MCB होती है उसका कलर और स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग होता है बाकी की सभी MCB से, क्योंकि वो ज्यादा करंट सप्लाई कर रही है, उसके थ्रू ज्यादा करंट पास हो रहा है, तो ऑब्वियसली हायर रेटिंग का MCB लगाना पड़ेगा। जितने भी पावर सॉकेट्स हैं, पावर सॉकेट में आप एसी चलाते हो, गीजर चलाते हो, कपड़े प्रेस करने के लिए आयरन चलाते हो, वाटर हीटर या बॉयलर भी लगा सकते हो, ये सारी चीजें आपकी हाई पावर सॉकेट में जाती हैं, उनके लिए MCB अलग लगाया जाता है as compare to the other MCB। तो MCB क्या है? ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस है which is enclosed in a moulded insulating material. कहने का मतलब ये है, ये जो व्हाइट वाला स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, ये पूरा इंसुलेटिंग मटेरियल है और मोल्डेड है, यानी कि मोल्ड से बनाया गया है। ऐसा नहीं है इसके अलग-अलग पार्ट्स को आपस में कनेक्ट किया गया है, पूरा स्ट्रक्चर एज इट इज ऐसा ही क्रिएट किया जाता है। इंसुलेटिंग इसलिए होता है बेटा कि अंदर अगर कोई फॉल्ट आ जाए और आप इसे टर्न ऑन टर्न ऑफ करने जाओ, अक्सर आपने देखा होगा ये डाउन हो जाती है, नीचे गिर जाती है, फिर हम इसे उठाने जाते हैं। हम कहते हैं ना घर में लाइट चलेगी, हो सकता है MCB गिर गई हो, MCB रेज कर दो, तो ये पूरे स्ट्रक्चर से आपको झटका ना लगे, ये हमारा मेक श्योर करना है, ठीक है। The main function is to switch the circuit. Open करना होता है इसे सर्किट को जब कभी इसके अंदर से जाने वाला करंट एक पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सीड कर जाए, है ना। तो ये ऑटोमेटिकली डाउन होती है, कर सकते हो आप हाथ से भी डाउन, ये नहीं कह रहा बेटा उस पर लटक भी जाओगे तो नीचे नहीं आएगा, आ जाएगा, लेकिन ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाती है। ज्यादातर हम क्या करते हैं, कुछ समय बाद इसको ऑन कर लेते हैं। जैसे क्या हुआ, मान लो कि अचानक से हाई वोल्टेज या हाई करंट आया, अब ये नीचे गिर गई, अब मैं थोड़ी देर वेट करूंगा, फिर मुझे लगेगा यार चलो अब जो भी ट्रांजिएंट था, जो भी प्रॉब्लम थी वो चली गई होगी, दोबारा उठा के देखते हैं। दोबारा उठाएंगे, अगर अभी भी वो प्रॉब्लम एग्जिस्टिंग है फिर गिरेगी, फिर आप उठाओगे फिर गिरेगी। जब दो तीन बार गिर जाते हैं तो हम समझ जाते हैं there is some serious issue, अब हमें इलेक्ट्रीशियन को बुलाना पड़ेगा, चीजें चेक करानी पड़ेंगी कि ये क्यों गिर रही है। और इलेक्ट्रीशियन क्या करता है, सबसे पहले ये पता लगाता है जो MCB आपकी गिर रही है वो क्या कंट्रोल करती है, by hit and trial, on off on off करके देखता है कि MCB क्या चीज कंट्रोल कर रही है, और फिर वो उस डिवाइस को पर्टिकुलरली चेक करता है। एक बार क्या हुआ यार, हमारे ये जो स्टूडियो है इसके अंदर यूपीएस लगाया हुआ है Unacademy वालों ने, ताकि ये टीवी ना बंद हो, आप लोगों की स्टडीज ना रुकें, टीवी और इस कमरे की लाइटिंग चलती रहे even when the supply goes off. अब ये जो यूपीएस है ना, इसका एक मॉसफेट उड़ गया। यूपीएस क्या है, एक इन्वर्टर ही तो है, तो इसके अंदर मॉसफेट होता है, तो मॉसफेट उड़ गया।
उड़ गया माने जल गया, है ना, ऐसा नहीं कि हवा में उड़ता जाए, तो जल गया मॉसफेट। तो उस चक्कर में जो ये यूपीएस जिस सॉकेट में कनेक्टेड है उसके करस्पॉन्डिंग MCB डाउन आ गई। अब भाई मैंने तीन बार चार बार ट्राई किया लेकिन वो अप हुई नहीं। इस चक्कर में उस दिन मेरी क्लासेस भी नहीं लग पाई। तो जब मैंने उसको बुलाया इलेक्ट्रीशियन को, उसने सबसे पहले ये चेक किया कि गड़बड़ कहाँ है, और गड़बड़ एक बार फिगर आउट करने के बाद फिर उसने यूपीएस को चेक किया और बताया इसका मॉसफेट जल चुका है, मॉसफेट रिप्लेस किया जाएगा। तो that is how we decode the fault in our domestic cases. अब ये वर्क कैसे करती है, देखो यहां ऊपर वाले सॉकेट से करंट आ रहा होता है। जब हम यहां से स्विच को ऊपर करते हैं, स्विच को ऑन किया तो ये देखो ये स्ट्रिप यहां कनेक्ट हो गई, तो करंट आने लगा इस कॉइल के थ्रू। तो यहां पे कॉन्टेक्ट पॉइंट हमने बना दिया by turning on the MCB. यहां पे करंट फ्लो कर रहा है दोनों टर्मिनल्स के बीच। ये मैग्नेटिक कॉइल है और यहां पे साथ-साथ हमारे पास एक बाईमेटेलिक स्ट्रिप भी है। मैग्नेटिक कॉइल ये दिख रही है आपको, ये दिख रही है बाईमेटेलिक स्ट्रिप। अब क्या होता है, जब करंट बहुत हाई होता है तो बाईमेटेलिक स्ट्रिप मुड़ करके इस कॉन्टेक्ट को यहां से ब्रेक कर देती है। जैसे आपने इसको ऊपर किया है ना, ऊपर करके जुड़ा है जिससे कि कॉइल में करंट आ रहा है। जैसे ही करंट बहुत हाई हो जाएगा तो बाईमेटेलिक स्ट्रिप इस कॉन्टेक्ट को डिस्कनेक्ट कर देगी और उसमें उसकी मदद करती है ये मैग्नेटिक कॉइल। तो यहां एक तरह से आपका टोटल एक्शन होता है bimetallic strip plus magnetic coil का, जो कि इस स्विच को वापस से डाउन कर देता है। स्विच अगर डाउन आ गया तो वापस से आप इसको मैनुअली रेज कर सकते हो। तो बेसिकली ये जो मैग्नेटिक कॉइल है ये डिसाइड करती है कि कितना करंट आपका एक्सेस करंट कहलाएगा। किस करंट को आप बोलोगे कि भाई ये तो जरूरत से ज्यादा करंट आ रहा है, तब हमें डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। That is controlled by this magnetic coil. अब दूसरा आता है बेटा moulded case circuit breaker. Moulded case circuit breaker को हम कहते हैं MCCB. तो ये जो आपको दिख रहा है ना, this is a MCCB. MCCB और MCB का वर्किंग सेम होता है, बस फर्क ये होता है जो MCCB है ये काफी हाई रेटिंग की होती है, तो it can be used in industrial application. Industrial application में भी ये काम आ जाती है। तो देखो MCCB क्या है, it is another type of electrical protection device which is used when load current exceeds the limit of MCB. MCB से ज्यादा करंट पे अगर आपको लगाना है then you will use MCCB. ये ओवरलोड से भी प्रोटेक्ट करती है, शॉर्ट सर्किट फॉल्ट से भी प्रोटेक्ट करती है और सर्किट्स की स्विचिंग में भी काम आती है। सबसे अच्छी बात इसकी ये होती है, ये डोमेस्टिक में भी चल सकती है, इंडस्ट्रियल में भी। वहीं अगर MCB की बात करें तो that is mainly used in the domestic circuits. ठीक है, तो वाइड करंट रेटिंग और हाई ब्रेकिंग कैपेसिटी, यानी कि बहुत हाई करंट को भी ब्रेक कर सकती है, ओपन कर सकती है। That is why it is majorly preferred in case of industrial applications.
तो अगर MCB और MCCB का डिफरेंस देखें, MCB जो है 125 एम्पियर के ऊपर नहीं चलाई जाती है, MCCB 1600 एम्पियर तक चलती है। ये 10 एम्पियर तक के करंट को ओपन सर्किट कर सकती है, ये 10 किलो एम्पियर तक के करंट को भी ओपन सर्किट कर सकती है। तो ये लो ब्रेकिंग कैपेसिटी में यूज होती है ज्यादातर डोमेस्टिक केसेस में, ये high braking capacity mainly industrial के अंदर यूज की जाती है। तो यहाँ पे इसकी ट्रिप कैरेक्टरिस्टिक एडजस्टेबल नहीं है, यानी कितने करंट पे ट्रिप करेगी, कैसे जज करेगी करंट हाई है, ये सारी चीजें आप कंट्रोल नहीं कर सकते। जब मैन्युफैक्चरर बनाता है तो ये पहले से सेट होती है कि इतने करंट पे ये ट्रिप कर जाएगी, लेकिन यहाँ पे वी कैन मॉडिफाई, तो it can be the trip circuit can be fixed as well as adjustable, यानी आप चाहो तो एडजस्ट कर सकते हो, ये आप डिसाइड कर सकते हो कि कितने करंट को आप ओवर करंट मानोगे या शॉर्ट सर्किट फॉल्ट मानोगे, तो you can decide when it actually trips. अब तीसरा आता है residual current circuit breaker, RCCB. RCCB क्या है? Residual current circuit breaker. तो ये जो है ये एक ऐसी इलेक्ट्रिकल वायरिंग डिवाइस है जो कि सर्किट को डिस्कनेक्ट कर देती है जब कभी लीकेज होता है करंट का। लीकेज का मतलब क्या होता है? देखो हमारे पास दो कंडक्टर हैं, एक फॉरवर्ड एक रिटर्न। अगर 100 एम्पियर गया तो आई एक्सपेक्ट कि 100 एम्पियर ही वापस आ रहा होगा, लेकिन बीच में से अगर करंट कहीं लीक कर गया या करंट ने एक और रास्ता ढूंढ लिया, क्लोज पाथ फॉलो करने का, रिटर्न कंडक्टर से पूरी तरह से वापस नहीं आया, तो मैं क्या करूँगा, मैं फॉरवर्ड और रिटर्न कंडक्टर का करंट कंपेयर करके ये जज कर लूँगा कि कहीं ना कहीं बीच में से करंट लीक हुआ है, current has taken a diversion, current has taken a different path, और उस केस में हम अगर सर्किट को डिस्कनेक्ट कर दें, that sort of a switch is called as a residual current circuit breaker. तो it is the safest device to detect and trip against electrical leakage current to ensure protection against electrical shock. अब ये इलेक्ट्रिकल शॉक कैसे लगेगा जानिए, जानते हैं चलिए। तो देखो यार, जैसे मान लो कि ये 10 एम्पियर करंट गया लाइव वायर में, अब रिटर्न में भी आना चाहिए था 10 एम्पियर, लेकिन यहाँ मैंने किसी इक्विपमेंट को टच कर लिया तो कुछ करंट मेरी बॉडी से फ्लो कर गया। अगर कुछ भी करंट मेरी बॉडी से फ्लो कर रहा है, रिटर्न पाथ मेरी बॉडी से उसको मिल रहा है, तो रिटर्न कंडक्टर का करंट कम होगा। तो ये जो करंट ट्रांसफॉर्मर है ये चेक कर लेता है क्या दोनों करंट इक्वल हैं या अनइक्वल हैं। अगर अनइक्वल होते हैं तो ये solid state circuitry, solid state circuitry माने ये स्विच बना है सेमीकंडक्टर की मदद से, इसको इन्फॉर्म करेगा, इसको बताएगा कि भाई फॉरवर्ड और रिटर्न करंट बराबर नहीं है, और तब ये डिस्कनेक्ट कर देगा सर्किट को। तो ज्यादातर क्या होता है, जब हमारी बॉडी से एक पाथ मिल जाता है करंट को तो फॉरवर्ड और रिटर्न कंडक्टर का करंट अलग-अलग हो जाता है। तो हमें झटका लगने से बचाने के लिए यूज होता है RCCB, क्योंकि ये सीधा मेन वायर को डिस्कनेक्ट कर देगा। जैसे ही मेन वायर को डिस्कनेक्ट करेगा तो लाइव वायर में करंट आना बंद हो जाएगा, तो मुझे झटका भी नहीं लगने वाला है।
तो जैसा मैंने आपको बताया था ना, अर्थिंग इसलिए करते हैं ताकि झटके से बच पाएं, ऐसी RCCB भी इलेक्ट्रिकल शॉक से ही आपको बचाता है by detecting any leakage current in the circuit. तो I hope कि अब आपको समझ आया हो, आपके घर में जो MCBs लगती हैं या MCCB कभी टर्म सुनने में आता है या RCCB, अब आपको उसका एक बेसिक आइडिया हो गया होगा। और कहीं पे अगर आप बात करोगे किसी से इस बारे में तो you will be the smartest person in the room and you will be able to enlighten everybody around you. लेकिन बेटा अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो शेयर जरूर कर देना मेरे भाई, और कमेंट जरूर कर देना कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा या नहीं।